जो जोश तुम्हारे अंदर वो जिंदा रहना चाहिए, मंजिल पाने का जुनून आगाज़ होना चाहिए। पा ही लोगे उस मंजिल को जो चाहिए है, पर वो आत्मविश्वास तुम्हारे अंदर होना चाहिए। Good morning friends, welcome to online study point. दोस्तों आज है 20 फरवरी और स्टार्ट करते हैं आज current affairs. उससे पहले चैनल को Subscribe नहीं किया Subscribe कर लें, साथ में बेल आइकन जरूर प्रेस कर दें ताकि आपको डेली मॉर्निंग में पाँच बजे current affairs वीडियोज़ मिलता रहे। अगर ये वीडियो से आपको हेल्प मिले तो इस वीडियो को लाइक जरूर करें, इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें सभी दोस्तों के साथ। चलिए तो फिर स्टार्ट करते हैं, वीडियो को लास्ट तक देखा करें, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। पहला क्वेश्चन है हमारा दोस्तों, 18 फरवरी को शुरू होने वाले 10 दिवसीय ताज महोत्सव का विषय क्या है? दो, तो दोस्तों 10 दिवसीय ताज महोत्सव जो शुरू होने वाला है उसका विषय है परंपरा। ठीक है, ऑप्शन ए राइट हो जाएगा। देखिए दोस्तों मैं आपको बता दूं, 10 दिवसीय ताज महोत्सव ये 18 फरवरी को परंपरा विषय के साथ शुरू हुआ। और मैं आपको बता दूं दोस्तों कि जो यूपी के राज्यपाल हैं राम नाईक जी, ठीक है, इसका उद्घाटन उन्होंने शिल्पग्राम के यूपी में किया है। और इस दोस्तों सांस्कृतिक महोत्सव के दौरान उषा उथुप और कुमार सानू सहित कई लोकप्रिय पार्श्व गायक भी प्रस्तुति देंगे। ठीक है, तो ये ताज जो महोत्सव शुरू होगा 10 दिवसीय, ये इसका विषय क्या होगा? परंपरा। इसकी शुरुआत किया है, उद्घाटन किया है शिल्पग्राम में यूपी के राज्यपाल राम नाईक द्वारा किया गया है। तो ये आप जरूर याद रखेंगे, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। फिर हमारा अगला क्वेश्चन दोस्तों क्वेश्चन नंबर सेकंड है, हिमाचल प्रदेश राजभाषा विधेयक के अनुसार किस भाषा को राज्य की दूसरी आधिकारिक भाषा बनाया जाएगा? तो ये बनाया जाएगा दोस्तों संस्कृत को। ठीक है, ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा। देखिए दोस्तों हिमाचल प्रदेश विधानसभा ने संस्कृत को राज्य की दूसरी आधिकारिक भाषा बनाने के लिए एक विधेयक पारित किया है। और हिमाचल प्रदेश राजभाषा विधेयक को सिंचाई एवं जन स्वास्थ्य मंत्री महेंद्र सिंह ठाकुर द्वारा पेश किया गया था और दोस्तों इसे बिना किसी चर्चा के पारित कर दिया गया। ठीक है, तो हिमाचल प्रदेश राजभाषा विधेयक के अनुसार किस भाषा को राज्य की दूसरी आधिकारिक ऑफिशियल लैंग्वेज बनाया जाएगा? संस्कृत को बनाया जाएगा। ठीक है, तो ये आप याद रखेंगे संस्कृत। चलिए अगला क्वेश्चन है हमारा, प्रख्यात स्वर्गीय प्रख्यात वेदांती स्वामी प्रज्ञानंद जी को समर्पित एक पुस्तक का हाल ही में शुभारंभ किया गया है। पुस्तक के लेखक कौन है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा दिनेश सहारा। ठीक है, ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। देखिए दोस्तों पश्चिम बंगाल के जो राज्यपाल हैं केसरीनाथ त्रिपाठी द्वारा दिवंगत प्रख्यात वेदांती स्वामी प्रज्ञानंद जी को समर्पित पुस्तक का शुभारंभ किया और यह पुस्तक प्रसिद्ध उद्योगपति और परोपकारी श्री दिनेश सहारा द्वारा लिखी गई है। ठीक है, और इसका उद्देश्य क्या है? मुख्य रूप से सामग्री और सुखी जीवन के जीने के लिए संत के ज्ञान एवं दर्शन का प्रदान करना। ठीक है, तो याद रखेंगे पश्चिम बंगाल के राज्यपाल केसरीनाथ त्रिपाठी द्वारा ये प्रख्यात वेदांती स्वामी प्रज्ञानंद जी को समर्पित पुस्तक का शुभारंभ किया गया। पुस्तक प्रसिद्ध उद्योगपति और परोपकारी श्री दिनेश सहारा द्वारा लिखी गई है। ठीक है, राइटर दिनेश सहारा।
हमारा अगला क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय विजन जीरो सम्मेलन किस शहर में आयोजित किया गया? दोस्तों ये हुआ मुंबई में, ठीक है, ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। देखिए दोस्तों, विजन जीरो और व्यावसायिक सुरक्षा एवं स्वास्थ्य में इसकी प्रासंगिकता पर तीन दिवसीय सम्मेलन मुंबई में 18 से 20 फरवरी दो हज़ार उन्नीस को आयोजित किया जा रहा है। सम्मेलन का आयोजन कारखाना सलाह सेवा एवं श्रम संस्थान महानिदेशालय द्वारा किया गया है, ठीक है। और यह विजन मशीनों, उपकरणों और कार्यस्थलों को सुरक्षा और स्वास्थ्य को सुनिश्चित करने एवं कार्यबल के कौशल विकास पर आधारित है, ठीक है। तो अंतर्राष्ट्रीय विजन जीरो सम्मेलन किस शहर में आयोजित किया गया? मुंबई में, ऑप्शन बी राइट है। हमारा क्वेश्चन नंबर सिक्स है, 18 फरवरी को इनमें से किस राज्य में सेल इस्पात प्रसंस्करण इकाई स्थापित की गई? बिहार में, ठीक है, ऑप्शन बी। देखिए दोस्तों, केंद्रीय इस्पात मंत्री चौधरी बीरेन्द्र सिंह ने 18 फरवरी को बिहार के पश्चिम चंपारण के बेतिया में सेल की इस्पात प्रसंस्करण इकाई को राष्ट्र को समर्पित किया है। दोस्तों मैं आपको बता दूं कि यह इकाई उच्च गुणवत्ता वाली स्टील ट्यूब और पाइप का उत्पादन करेगी, ठीक है। तो ये आप याद रखेंगे, 18 फरवरी को किस राज्य में सेल की इस्पात प्रसंस्करण इकाई स्थापित की गई है? ये की गई बिहार में। और एक ये केंद्रीय इस्पात मंत्री चौधरी बीरेन्द्र सिंह ने, ठीक है, बिहार के पश्चिम चंपारण बेतिया में, ठीक है। तो ये आप याद रखेंगे। हमारा अगला क्वेश्चन है दोस्तों, जीपीएस या मैपिंग के बिना नौवहन क्षमता वाला पहला चलने वाला रोबोट कौन सा है? तो यह है दोस्तों एंटबोट, ठीक है, ऑप्शन डी। देखिए दोस्तों, एंटबोट जीपीएस या मैपिंग के बिना नौ नौ जो नेविगेशन क्षमता वाला पहला चलने वाला रोबोट है ये। और इसे दोस्तों आईएसएम के सेंटर फॉर साइंटिफिक रिसर्च और एक्स मार्सिला यूनिवर्सिटी के शोधकर्ताओं द्वारा डिज़ाइन किया गया, ठीक है। और ये रेगिस्तानी चींटियों के रास्ते पहचानने की क्षमता पर डिजाइन किया गया, जो नेविगेट करने के लिए ध्रुवीकृत प्रकाश व पराबैंगनी विकिरण का उपयोग करती है। और इसमें एक ऑप्टिकल कंपास है जो इसकी गति को निर्धारित करता है। तो जीपीएस या मैपिंग के बिना नौवहन क्षमता वाला पहला चलने वाला रोबोट कौन सा है? एंटबोट है। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, इसको आप जरूर याद रखेंगे। हाल ही में महिला सुरक्षा के लिए कितनी पहलें शुरू की गई हैं? तीन, ऑप्शन सी। देखिए दोस्तों, महिला एवं बाल विकास मंत्रालय ने निवास, कार्यस्थल और सार्वजनिक स्थानों पर महिलाओं की सुरक्षा को बढ़ावा देने हेतु तीन पहलों की संकल्पना की है। और आपको बता दें कि इन्हें जो है नई दिल्ली में गृह मंत्री राजनाथ सिंह और जो डब्ल्यू सी डी मंत्री है श्रीमती मेनका संजय गांधी द्वारा ये जो संयुक्त रूप से लॉन्च किया गया है। ठीक है, महिला और विकास बाल विकास मंत्री जो है मेनका गांधी जी, ठीक है, संजय मेन, मेनका संजय गांधी जी। और ये तीन पहलुओं में राज्य के पैनिक बटन और इसमें S C I M portal और डी एन ए इसमें विश्लेषण सुविधाएं शामिल हैं। ठीक है, तो हाल ही में महिला सुरक्षा के लिए कितनी पहलें शुरू की गई हैं? तीन।
क्वेश्चन नंबर नाइन्थ है, भारत और किस देश ने चार समझौता ज्ञापनों पर हस्ताक्षर किए हैं? तो मोरक्को के साथ, ठीक है। देखिए दोस्तों, भारत और मोरक्को ने रबात में चार समझौता ज्ञापनों पर हस्ताक्षर किए और समझौता ज्ञापनों में आवास और मानव निपटान में आतंकवाद का मुकाबला करने और सहयोग पर संयुक्त कार्य समूह की स्थापना शामिल है। देखिए दोस्तों, दोनों देशों ने आतंकवाद का मुकाबला करने के लिए एक व्यापक दृष्टिकोण विकसित करने हेतु काउंटर टेररिज्म पर एक संयुक्त कार्यदल गठित करने पर सहमति व्यक्त की है। ठीक है, तो भारत और किस देश ने चार समझौता ज्ञापनों पर हस्ताक्षर किए हैं? मोरक्को के साथ। महिला सुरक्षा के लिए कौन सा देशव्यापी नंबर लॉन्च किया गया है? किया गया है वन वन टू, ठीक है, ऑप्शन डी। देखिए दोस्तों, गृह मंत्री राजनाथ सिंह ने सोलह राज्यों में और केंद्र शासित प्रदेशों में महिलाओं की सुरक्षा हेतु इमरजेंसी रिस्पॉन्स सपोर्ट सिस्टम का शुभारंभ किया है और आपात स्थिति में देशव्यापी हेल्पलाइन नंबर वन वन टू यानी एक सौ बारह डायल कर सकते हैं। और गृह मंत्री ने दो पोर्टल यौन अपराधों के लिए जांच ट्रैकिंग प्रणाली और सुरक्षित शहर कार्यान्वयन निगरानी निगरानी पोर्टल, पोर्टल भी लॉन्च शुरू किया है। ठीक है, तो ये आप याद रखेंगे। क्वेश्चन इलेवेंथ है, सरकार ने कितने करोड़ रुपए के शत्रु शेयरों की बिक्री के लिए एक समिति बनाई है? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा तीन हज़ार, ठीक है, थ्री थाउजेंड। देखिए दोस्तों, सरकार ने तीन हज़ार करोड़ रुपए के शत्रु शेयरों की बिक्री के लिए एक समिति बनाई है और यह कदम संसद द्वारा शत्रु संपत्ति अधिनियम में संशोधन के लिए दो साल बाद उठाया गया है। देखिए दोस्तों, शत्रु संपत्ति का तात्पर्य किसी शत्रु शत्रु संबंधित शत्रु के फर्म की ओर से रखी या प्रबंधित की गई किसी भी संपत्ति से है। ठीक है, तो ये ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। इनमें से कौन सा शहर उन्यासीवीं भारतीय इतिहास कांग्रेस की मेजबानी करेगा? तो ये करेगा दोस्तों भोपाल, ठीक है, भोपाल। देखिए दोस्तों, पुणे यूनिवर्सिटी द्वारा इनकार किए जाने के बाद मध्य प्रदेश के कांग्रेस सरकार ने भोपाल में 26 फरवरी शुरू होने वाले उन्यासीवें भारतीय इतिहास कांग्रेस की मेजबानी करने का निर्णय लिया है। और आपको बता दें दोस्तों कि यह जो है सावित्रीबाई फुले पुणे विश्वविद्यालय में आयोजित किया जाना था, ठीक है। प्रमुख इतिहासकारों में इसमें जो है एक हज़ार से अधिक प्रतिनिधियों के भोपाल में आयोजित इसमें भारतीय इतिहास कांग्रेस में भाग लेने की उम्मीद है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन है, इनमें से किसने नई दिल्ली में एक अत्याधुनिक राष्ट्रीय साइबर फॉरेंसिक लैब का उद्घाटन किया है? राजनाथ सिंह, ठीक है, केंद्रीय गृह मंत्री जो है होम मिनिस्टर राजनाथ सिंह जी ने अठारह फरवरी को अत्याधुनिक राष्ट्रीय साइबर फॉरेंसिक लैब और नई दिल्ली पुलिस की साइबर क्राइम यूनिट का उद्घाटन किया है। इस पहल के साथ कानून लागू करने वाले साइबर खतरों को नियमित रूप से संबोधित करने में सक्षम होंगे, ठीक है, तो ये आप याद रखेंगे। हमारा अगला क्वेश्चन है, इनमें से किस देश ने फतेह नामक एक नई पनडुब्बी लॉन्च की है जो क्रूज मिसाइलों को दागने में सक्षम है? करेक्ट आंसर हो जाएगा ईरान, ठीक है, ऑप्शन बी। देखिए दोस्तों, ईरान ने 17 फरवरी को क्रूज मिसाइल दागने में एक सक्षम नई स्थानीय रूप से निर्मित पनडुब्बी लॉन्च की है और फतेह नामक नई पनडुब्बी अर्ध भारी श्रेणी के ईरान की पहली पनडुब्बी है और करीब 600 टन की पनडुब्बी क्रूज मिसाइलों के अलावा टॉरपीडो और नौसेना की खानों से लैस है ये और इसे 35 दिनों तक समुद्र तल से 200 मीटर से अधिक के नीचे संचालित किया जा सकता है।
ठीक है, तो ये ईरान ने लॉन्च किया है। अब देख लेते हैं लास्ट वीडियो का आंसर। हमारा क्वेश्चन था नौवीं senior national men's hockey championship 2019 कहाँ आयोजित की गई थी? तो ये दोस्तों ग्वालियर में, ठीक है, ऑप्शन ए करेक्ट था इसका, सभी स्टूडेंट ने राइट आंसर दिया था। अब देख लेते हैं आज का हमारा सवाल क्या है, धूमिल तेंदुआ किस राज्य का राजकीय पशु है? इससे रिलेटेड आप एक्स्ट्रा फैक्ट भी बताएंगे। फटाफट इसका आंसर आप लोग कमेंट बॉक्स में लिखें, धूमिल तेंदुआ किस राज्य का राजकीय पशु है, ठीक है, ये बताएंगे आप डिटेल में। और यदि आपने कल की वीडियो में देखी, जस्ट आप प्ले, प्ले होगी यहाँ पे, जरूर देख लें, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ठीक है, प्रत्येक एग्जाम के लिए। दोस्तों आप डेली मॉर्निंग में 5 बजे जरूर देखा करें, प्लीज़ वीडियो लाइक करें, जिससे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, ठीक है। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए आप अपना ध्यान रखिए, स्वस्थ रहिए, व्यस्त रहिए, मस्त रहिए, पढ़ते रहिए। जय हिंद, जय भारत।